आज हम सीखेंगे भिन्नों का संख्या रेखा पर निरूपण। संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर हमने पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स को व्यक्त करना सीखा है। जरा सोचिए, क्या हम पूर्ण संख्याओं की ही तरह भिन्नों को भी संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं? हाँ, हम भिन्नों को भी संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं। इस वीडियो में इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। यहाँ एक कागज है। मान लीजिए हमने इसके चार बराबर भाग बनाए। अगर हम इन चार भागों को इकट्ठा देखें तो यह एक पूर्ण यानी होल है। कागज के चार भागों में से अगर हम एक भाग लेते हैं तो यह भाग पूर्ण भाग का एक चौथाई भिन्न यानी फ्रैक्शन होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। इसके लिए हम एक संख्या रेखा बनाएंगे। भिन्नों को ठीक प्रकार से व्यक्त करने के लिए हमने इकाई दूरी बड़ी रखी है ताकि हम भिन्नों को ठीक से व्यक्त कर सकें। चूंकि हमने कागज के चार बराबर भाग किए हैं, इसलिए हम सभी इकाई दूरियों के चार बराबर भाग करेंगे। यहाँ हमने चार बराबर भागों में से एक भाग लिया है, इसलिए हम संख्या रेखा पर बनाए चार भागों में से एक भाग लेंगे और इसे भिन्न एक बटे चार से अंकित करेंगे। इसी तरह हम कागज के दो भाग लेते हैं तो इनके लिए भिन्न लिखेंगे दो बटे चार। क्या आप बता सकते हैं इसे हम संख्या रेखा पर कैसे व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इसके लिए संख्या रेखा पर अब हम दो भाग लेंगे और इस प्रकार हमें भिन्न दो बटे चार का स्थान प्राप्त होगा। इसी प्रकार हम भिन्न तीन बटे चार संख्या रेखा पर तीन भाग लेकर व्यक्त कर सकते हैं। अगर हम चार बराबर भागों में से चार भाग लेते हैं तो भिन्न बनेगी चार बटे चार, यानी कि चार बटे चार बराबर एक है। इसी प्रकार से हम किसी भी भिन्न को संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं। जैसे मान ले हमें संख्या रेखा पर तीन बटे पाँच दर्शाना है। इसके लिए पहले हम संख्या रेखा बनाएंगे। चूंकि इस भिन्न का हर यानी डिनोमिनेटर पाँच है, जो हमें बताता है कि पूर्ण पांच बराबर भागों में विभाजित हुआ है, इसलिए हम बिंदुओं के बीच की दूरी को, जिसे हम इकाई दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस भी कहते हैं, इसे पांच बराबर भागों में विभाजित करेंगे। इसी प्रकार अंश यानी न्यूमरेटर तीन हमें बताता है कि सभी पांच बराबर भागों में से तीन भाग लिए गए हैं, यानी कि संख्या रेखा पर एक भाग होगा एक बटे पाँच, दो भाग होंगे दो बटे पाँच, तीन भाग होंगे तीन बटे पाँच, चार भाग होंगे चार बटे पाँच। इसी तरह अगर पाँच में से पांच भाग लिए जाते हैं तो भिन्न बनेगा पाँच बटे पाँच। क्या आप बता सकते हैं संख्या रेखा पर इसका स्थान कहाँ होगा? बिल्कुल सही, यह एक के स्थान पर आएगा, यानी कि पाँच बटा पाँच और एक बराबर है।
संक्षेप में कहें तो किसी भिन्न a बटे बी को संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए पहले इकाई दूरी के b बराबर भाग बना ले और फिर शून्य से a भाग गिनकर भिन्न a बटे बी व्यक्त करें। आज हमने सीखा भिन्नों का संख्या रेखा पर निरूपण। अगले वीडियो में हम देखेंगे भिन्नों के संख्या रेखा पर निरूपण के उदाहरण। आज हम देखेंगे भिन्नों के संख्या रेखा पर निरूपण के उदाहरण। अंकिता को घर से स्कूल जाने के लिए छह मिनट लगते हैं। यदि हर मिनट में वह बराबर की दूरी तय करती है तो चार मिनट में वह कुल दूरी का कितना भाग तय करेगी? प्राप्त होने वाली संख्या को संख्या रेखा पर व्यक्त कीजिए। ये अंकिता का घर है और ये स्कूल। घर से स्कूल जाने के लिए अंकिता को छह मिनट लगते हैं। चूँकि वह हर मिनट में बराबर की दूरी तय करती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि वह छह मिनट में कुल दूरी के छह बराबर भाग तय करेगी। हमें पता करना है कि वह चार मिनट में कितनी दूरी तय करेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले मिनट में अंकिता कुल दूरी का एक भाग तय करेगी, जिसे हम व्यक्त करते हैं भिन्न यानी फ्रैक्शन एक बटे छह से। इसी तरह दो मिनट में वह कुल दूरी के दो बराबर भाग तय कर लेगी, जिसे हम व्यक्त करेंगे भिन्न दो बटे छह से। तीन मिनट में वह कुल दूरी के तीन भाग तय करेगी, यानी कि भिन्न तीन बटे छह। और इसी प्रकार चार मिनट में कुल दूरी के चार भाग तय करेगी, यानी कि चार बटे छह भाग। अब आइए चार बटे छह को संख्या रेखा पर व्यक्त करें। क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। इसके लिए पहले हम एक संख्या रेखा बनाएँगे। इस भिन्न का हर छह है, जो हमें बताता है कि इकाई दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस के छह बराबर भाग होने चाहिए। तो चलिए इकाई दूरी के छह बराबर भाग बनाएँ। चूँकि हमें इनमें से चार भाग लेने हैं, इसलिए हम शून्य के बाद चार भाग गिनेंगे और भिन्न चार बटे छह व्यक्त करेंगे। अगला उदाहरण, संख्या रेखा पर दर्शाए स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? जैसा कि आप देख सकते हैं, यह शून्य से एक तक की दूरी बारह बराबर भागों में विभाजित की गई है। जिस स्थान की संख्या हमें पता करनी है, वह शून्य और एक इन दो पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स के बीच है, इसलिए यह एक भिन्न यानी फ्रैक्शन होगी। चूँकि यह संख्या इन बारह बराबर भागों में से पांच भाग व्यक्त करती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह संख्या भिन्न पांच बटे बारह है।
अगला उदाहरण, नीलिमा ने नौ चॉकलेट में से चार चॉकलेट बांटे तो उसने कुल चॉकलेट का कितना हिस्सा बांटा? इस संख्या को संख्या रेखा पर व्यक्त कीजिए। आइए इसे समझें। नीलिमा के पास नौ चॉकलेट थे, इनमें से उसने चार चॉकलेट बांट दिए। चूँकि उसने नौ चॉकलेट में से चार चॉकलेट बांटे, इसलिए हम कह सकते हैं कि उसने चॉकलेट के पूर्ण समूह का चार बटे नौ भाग बांटा। भिन्न चार बटे नौ को संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए पहले हम देखेंगे हर क्या है। यहाँ नौ यह संख्या हर यानी डिनोमिनेटर है, जो हमें बताते हैं संख्या रेखा पर इकाई दूरी के नौ बराबर भाग किए जाने चाहिए। ये बन गए नौ बराबर भाग। इसी प्रकार संख्या चार इस भिन्न में अंश यानी न्यूमरेटर है। क्या आप बता सकते हैं अंश चार से क्या पता चलता है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यह हमें बताता है कि बराबर भागों में से चार भाग लिए जाने चाहिए, इसलिए हम शून्य से चार भागों की गिनती करेंगे और भिन्न लिखेंगे चार बटे नौ। तो आज हमने देखे भिन्नों की संख्या रेखा पर निरूपण के उदाहरण। अगले वीडियो में हम इनसे संबंधित कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। आज हम देखेंगे भिन्नों की संख्या रेखा पर निरूपण से संबंधित मिथ्या धारणाएँ और साधारण गलतियाँ। मिथ्या धारणा एक, छायांकित भाग की भिन्न संख्या रेखा पर व्यक्त करें। कई बार छायांकित भाग की भिन्न पहचानने में गलती की जाती है, जैसे दिए चित्र में तीन भाग छायांकित है, इसलिए ये तीन अंश यानी न्यूमरेटर है और बचे छह भाग हर यानी डिनोमिनेटर है, यह समझा जाता है और भिन्न तीन बटे छह के रूप में व्यक्त किया जाता है। इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए इकाई दूरी के छह भाग बनाए जाते हैं और इनमें से तीन भाग लेकर भिन्न व्यक्त किया जाता है। यह एक गलत धारणा है। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन दूसरा, क्योंकि यहाँ छायांकित वस्तुओं का भाग नौ में से तीन है, इसलिए भिन्न लिखी जाएगी तीन बटे नौ। इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए इकाई दूरी के नौ भाग बनाए जाते हैं और इनमें से तीन भाग लेकर भिन्न तीन बटे नौ को सही स्थान पर व्यक्त कर लिया जाता है। कई बार भिन्न सही प्रकार से पहचाना जाता है और संख्या रेखा पर इकाई दूरी के नौ बराबर भाग भी बना लिए जाते हैं, लेकिन नौ में से तीन भागों को व्यक्त करने के लिए शून्य से तीन बिंदु गिने जाते हैं और भिन्न तीन बटे नौ को शून्य से तीसरे बिंदु पर व्यक्त किया जाता है। यह गलत समझ है। भागों की गिनती करने के लिए शून्य को छोड़कर अगले बिंदु से गिनती करना सही है। मिथ्या धारणा दो, दिए संख्या रेखा पर प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी?
प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन से भिन्न होगी, इसका पता लगाने के लिए अगली संख्या सात बटे आठ के अंश और हर दोनों से एक कम किया जाता है। इससे परिणाम छह बटे सात प्राप्त होता है, जो कि गलत जवाब है। सही समझ यह है कि यहाँ शून्य से एक तक का अंतर यानी कि इकाई दूरी के आठ बराबर भाग किए हैं। इन आठ भागों में से प्रश्न चिन्ह छठवां भाग व्यक्त करता है, इसलिए इसके स्थान पर सही भिन्न है छह बटे आठ। अब हम देखेंगे भिन्नों की संख्या रेखा पर निरूपण से संबंधित साधारण गलतियां। कई बार यह देखा गया है कि संख्या रेखा पर भाग बनाते समय ये बराबर नहीं बनाए जाते, इससे भिन्नों को संख्या रेखा पर व्यक्त करने में कठिनाइयां आ सकती है। किसी भी भिन्न को संख्या रेखा पर सही प्रकार से व्यक्त करने के लिए सभी भाग बराबर होने चाहिए। कई बार संख्या रेखा पर भागों की गिनती गलत प्रकार से की जाती है, जैसे इस उदाहरण को देखिए। यहाँ शून्य से एक तक सभी बिंदुओं को गिनती करके यह समझा जाता है कि यहाँ पांच भाग किए हैं। सही समझ यह है कि भागों की संख्या पता करने के लिए शून्य के बिंदु को छोड़कर अगले एक तक के सभी बिंदुओं की गिनती की जानी चाहिए। इस समझ से यहाँ चार भाग है। शून्य से गिनती करने के कारण कई बार भिन्न को व्यक्त करने में भी गलती की जाती है। जैसे अगर संख्या रेखा पर भिन्न पाँच बटे छह व्यक्त करने के लिए कहा जाए तो कई बार संख्या रेखा बनाई जाती है, उस पर छह बिंदु लिए जाते हैं और शून्य को पहला बिंदु गिनकर पांचवें बिंदु पर पाँच बटे छह अंकित किया जाता है, जबकि सही समझ है कि हमें कुल सात बिंदु लेने चाहिए, जिससे कि कुल भागों की संख्या छह हो। आज हमने देखी भिन्नों की संख्या रेखा पर निरूपण से संबंधित मिथ्या धारणाएं और साधारण गलतियां। आज हम सीखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकार: उचित भिन्न, विषम भिन्न और मिश्रित भिन्न। आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं हम एक मजेदार सवाल से। अगर आपको एक चॉकलेट दी जाए और इन्हें तीन लोगों में बराबर रूप से बांटने के लिए कहा जाए तो हर व्यक्ति को कितनी चॉकलेट मिलेगी? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। इसके लिए हमें चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाने होंगे, जिससे कि प्रत्येक व्यक्ति को एक भाग मिल सके। इस प्रकार प्रत्येक व्यक्ति को तीन में से एक भाग यानी कि एक तिहाई चॉकलेट मिलेगी। इस प्रकार की संख्या जो पूर्ण का कुछ भाग व्यक्त करती है, एक भिन्न यानी फ्रैक्शन कहलाती है।
भिन्न अंश बटा हर के रूप में व्यक्त की जाती है। पूर्ण के सभी बराबर भागों की संख्या हर यानी डिनोमिनेटर और लिए गए भागों की संख्या अंश यानी न्यूमरेटर कहलाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस भिन्न में अंश एक हर तीन से छोटा है। ऐसे भिन्न जिसका अंश हर से छोटा होता है कहलाती है उचित भिन्न यानी प्रॉपर फ्रैक्शन। एक बटे तीन के ही जैसे कुछ और उचित भिन्न है, जैसे तीन बटे पाँच, छह बटे सात इत्यादि। चलिए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें। क्या आप बता सकते हैं हम भिन्नों को संख्या रेखा पर कैसे व्यक्त कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। आपने सही सोचा। एक बटे तीन को संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए इकाई दूरी के तीन बराबर भाग बनाएंगे। इनमें से पहला भाग होगा एक बटे तीन। इसी तरह तीन बटे पाँच के लिए इकाई दूरी के पांच भाग करेंगे और इनमें से तीन भाग लेकर भिन्न तीन बटे पाँच व्यक्त करेंगे। इसी तरह हम छह बटे सात भी संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं। इन सभी के संख्या रेखा पर निरूपण यानी रिप्रेजेंटेशन को देखते हुए आप जरूर समझ गए होंगे कि ये सभी भिन्न एक के बाईं ओर होने के कारण एक से छोटे हैं और शून्य के दाईं ओर होने के कारण शून्य से बड़े हैं। हम कह सकते हैं कि जब भी नीचे की संख्या यानी हर ऊपर की संख्या यानी अंश से बड़ी हो तो भिन्न का मान शून्य से बड़ा लेकिन एक से कम होता है। ऐसे भिन्न जिसका मान शून्य से एक तक होता है एक उचित भिन्न होती है। अब मान लीजिए आपको पांच चॉकलेट दी और इन्हें तीन लोगों में बराबर रूप से बांटने के लिए कहा, तो हर एक व्यक्ति को कितनी चॉकलेट मिलेगी? इसके लिए हमें प्रत्येक चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाने होंगे और प्रत्येक व्यक्ति को चॉकलेट का एक तिहाई भाग देना होगा। इस तरह से प्रत्येक व्यक्ति के पास एक तिहाई चॉकलेट के पांच भाग आएंगे। इसलिए हम कह सकते हैं कि हर एक व्यक्ति को पाँच बटे तीन चॉकलेट मिलेगी। इस भिन्न में पांच अंश और तीन हर है। क्या यह एक उचित भिन्न है? विचार करें। आपने सही पहचाना, यहाँ अंश हर से बड़ा है, इसलिए यह एक उचित भिन्न नहीं हो सकती। ऐसे भिन्न जिनका अंश यानी न्यूमरेटर हर यानी डिनोमिनेटर से बड़ा होता है कहलाती है एक विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। यदि आप एक भिन्न को एक बक्सा और उसमें मौजूद वस्तुओं के रूप में समझते हैं तो हर आपको बताता है कि एक बक्से में कितनी वस्तुएं रखी जा सकती है, जबकि अंश आपको बताता है कि वास्तव में बक्से में कितनी वस्तुएं हैं। विषम भिन्न का मतलब है कि बक्से की क्षमता से अधिक वस्तुएं हैं, यानी कि इन वस्तुओं को रखने के लिए एक से अधिक बक्से आवश्यक है।
कुछ और विषम भिन्न है सात बटे दो, ग्यारह बटे तीन, सोलह बटे सात इत्यादि। आइए इन्हें भी संख्या रेखा पर निरूपित करें। सात बटे दो को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए पहले हम इकाई दूरी को दो बराबर भागों में बांटेंगे और सात भाग लेंगे। इसी तरह ग्यारह बटे तीन को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए इकाई दूरी के तीन बराबर भाग बनाएँगे और इनमें से ग्यारह भाग लेंगे। इसी तरह सोलह बटे सात के लिए संख्या रेखा पर इकाई दूरी के सात बराबर भाग करेंगे और इनमें से सोलह भाग लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इनमें से हर एक भिन्न एक के दाईं ओर है, इसलिए एक से बड़ी है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि जब भी बटा के ऊपर की संख्या यानी अंश बटा के नीचे की संख्या यानी हर से बड़ी होगी तो ऐसे भिन्न का मान एक से बड़ा होता है। ऐसी सभी भिन्न विषम भिन्न कहलाती है। पाँच चॉकलेट को तीन लोगों में बराबर रूप से बांटने का एक और तरीका भी है। पहले हम प्रत्येक व्यक्ति को एक चॉकलेट देंगे और बची दो चॉकलेटों में से हर एक के तीन भाग बनाकर इनमें से प्रत्येक व्यक्ति को दो भाग देंगे। इस तरह से प्रत्येक व्यक्ति के पास एक पूर्ण चॉकलेट है और तीन में से दो भाग है। इसे हम एक सही दो बटे तीन इस प्रकार व्यक्त करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस भिन्न में एक पूर्ण संख्या यानी होल नंबर है और एक उचित भिन्न है। ऐसे भिन्न जिसमें एक पूर्ण संख्या और एक उचित भिन्न होती है, कहलाती है एक मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन। एक सही दो बटे तीन के अलावा मिश्रित भिन्न के और उदाहरण है एक सही एक बटे दो, दो सही एक बटे चार, तीन सही तीन बटे पाँच इत्यादि। तो आज हमने सीखे भिन्न के निम्नलिखित प्रकार। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उदाहरणों को देखेंगे। आज हम देखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित उदाहरण। निम्नलिखित में से उचित भिन्न यानी प्रॉपर फ्रैक्शन, विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन और मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन पहचानिए। जब भी बटा के नीचे की संख्या यानी हर बटा के ऊपर की संख्या यानी अंश से बड़ी होती है तो यह एक उचित भिन्न होती है। इस भिन्न का मान शून्य से बड़ा लेकिन एक से कम होता है। दी संख्याओं में तेईस बटे पच्चीस और तेरह बटे उन्नीस उचित भिन्न है। इसी तरह क्या आप बता सकते हैं जब बटा के ऊपर की संख्या यानी अंश बटा के नीचे की संख्या यानी हर से बड़ी होती है तो कौन सी भिन्न होती है? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही, यह एक विषम भिन्न होती है। इस भिन्न का मान एक से बड़ा होता है। दी संख्याओं में तेरह बटे सात और सत्रह बटे चौदह विषम भिन्न है। इसी प्रकार ऐसे भिन्न जिसमें एक पूर्ण संख्या और एक उचित भिन्न होती है, कहलाती है एक मिश्रित भिन्न। इस तरह से दी संख्याओं में एक सही तीन बटे आठ और पांच सही बारह बटे सत्रह मिश्रित भिन्न है। अब हम भिन्नों में परिवर्तन से संबंधित उदाहरण देखेंगे, लेकिन इससे पहले आइए समझे भिन्नों में परिवर्तन कैसे करते हैं। मान लीजिए हमने पांच चॉकलेट ली, हमें इन्हें तीन बराबर भागों में बांटना है। इसके लिए हम हर एक चॉकलेट को तीन बराबर हिस्सों में विभाजित करेंगे। अब हर एक चॉकलेट का एक हिस्सा एक भाग में रखकर सभी चॉकलेट के तीन बराबर भाग बना लेंगे। तो बताइए हर एक भाग में कितनी चॉकलेट आएगी? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। चूंकि हमने प्रत्येक चॉकलेट के तीन बराबर हिस्से किए, इसलिए हम हर यानी डिनोमिनेटर लिखेंगे तीन और हमने पांच हिस्से लिए, इसलिए अंश यानी न्यूमरेटर होगा पांच। इस तरह से हर एक भाग में पांच बटे तीन चॉकलेट आएगी। यह एक विषम भिन्न है। आइए इसका मिश्रित भिन्न में परिवर्तन करें। अगर हम इन पांच भागों में से तीन भाग लेकर इन्हें जोड़ते हैं तो हमें एक पूर्ण चॉकलेट मिलेगी। तो बताइए बची चॉकलेट के लिए भिन्न क्या होगी? चूंकि यहाँ तीन में से दो भाग बचे हैं, इसलिए भिन्न होगी दो बटे तीन। इस तरह से एक पूर्ण और दो बटे तीन चॉकलेट एक साथ एक सही दो बटे तीन इस प्रकार भी व्यक्त की जा सकती है। गणित में यह परिवर्तन करने के लिए हम अंश को हर से भाग देते हैं, यानी कि भिन्न पांच बटे तीन को विभाजन के रूप में व्यक्त करते हैं। फिर हम भाग देकर भागफल यानी कोशेंट और शेषफल यानी रिमाइंडर प्राप्त करते हैं और फिर मिश्रित भिन्न को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। इससे मिश्रित भिन्न प्राप्त होगी एक सही दो बटे तीन। इसी तरह अगर मिश्रित भिन्न एक सही दो बटे तीन का विषम भिन्न में परिवर्तन करना होगा तो यह हम कैसे करेंगे? जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ हर तीन है, इसलिए हम सभी पूर्ण चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाएंगे। यहाँ सभी भागों की गिनती है पांच और हर है तीन, इसलिए विषम भिन्न लिखी जाएगी पांच बटे तीन। गणित में यह परिवर्तन करने के लिए पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोड़ते हैं। जैसे यहाँ एक को तीन से गुणा कर इसमें दो जोड़ने पर परिणाम पांच प्राप्त होगा, यानी कि पहले हम सभी लिए गए भागों की संख्या प्राप्त करते हैं और फिर परिणाम के नीचे एक पूर्ण को कितने भागों में विभाजित किया है इसकी संख्या हर के स्थान पर रखते हैं। इससे हमें भिन्न पांच बटे तीन प्राप्त होती है, जो एक विषम भिन्न है।
इस प्रकार हम विषम भिन्न को मिश्रित भिन्न में और मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में व्यक्त कर सकते हैं। अगला उदाहरण, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अगर 40 मीटर रस्सी के सात भाग बनाने हैं तो हर एक भाग की लंबाई 40 का सात से विभाजन की संक्रिया से प्राप्त की जा सकती है। इसी को हम भिन्न के रूप में व्यक्त करते हैं 40 बटे सात मीटर। इस तरह से पहला ऑप्शन सही है। 40 बटे सात मीटर यह लंबाई विषम भिन्न के रूप में व्यक्त की गई है। आइए इसे मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त करें। मिश्रित भिन्न में व्यक्त करने के लिए हम अंश 40 को हर सात से भाग देते हैं, यानी कि 40 विभाजित सात के रूप में व्यक्त करते हैं। भाग देने पर भागफल पाँच मिलता है और शेषफल पाँच मिलता है और फिर हम मिश्रित भिन्न को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। इस तरह से यह मिश्रित भिन्न होगी पाँच सही पाँच बटे सात, यानी कि दूसरा कथन भी सही है। आज हमने देखे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। आज हम देखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, मोना और रीना भिन्नों यानी फ्रैक्शंस पर अपना होमवर्क कर रही है। उनको सात बटे चार को मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन में परिवर्तन करना था। सात बटे चार के मिश्रित भिन्न मोना ने तीन सही एक बटे चार और रीना ने एक सही तीन बटे चार लिखी। क्या आप बता सकते हैं किसने सही मिश्रित भिन्न लिखी? कई बार विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से मिश्रित भिन्न में परिवर्तन करते समय भागफल और शेषफल को भिन्न में सही प्रकार से व्यक्त नहीं किया जाता। जैसे सात बटे चार के लिए सात को चार से विभाजित किया जाता है, जिससे एक भागफल और तीन शेषफल प्राप्त किया जाता है। लेकिन मिश्रित भिन्न लिखते समय पूर्ण के स्थान पर शेषफल को लिखा जाता है और अंश के स्थान पर भागफल को लिखा जाता है। इससे गलत जवाब तीन सही एक बटे चार प्राप्त होता है, यानी कि मोना का जवाब गलत है। सही समझ यह है कि भागफल को पूर्ण के स्थान पर लिखा जाता है और शेषफल को अंश के स्थान पर। इस समझ से सही मिश्रित भिन्न हुई एक सही तीन बटे चार, यानी कि ऑप्शन दूसरा सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, किसी छड़ी के साथ बराबर भाग करने पर हर एक भाग की लंबाई दो सही तीन बटे सात इंच मिलती है। इस लंबाई का विषम भिन्न में परिवर्तन क्या होगा? मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में परिवर्तित करते समय कई बार पूर्ण को अंश के साथ गुणा कर प्राप्त होने वाला परिणाम अंश के स्थान पर लिखा जाता है। इससे छह बटे सात इंच यह गलत जवाब प्राप्त होता है।
सही समझ यह है कि किसी भी मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में व्यक्त करना होगा तो पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोड़ते हैं। जैसे यहाँ दो को सात से गुणा कर इसमें तीन जोड़ेंगे, इससे परिणाम सत्रह प्राप्त होगा। और फिर परिणाम के नीचे हर सात रखे तो विषम भिन्न सत्रह बटे सात इंच प्राप्त होती है, यानी कि सही जवाब है ऑप्शन दूसरा। कई बार विषम भिन्न प्राप्त करने के लिए पूर्ण संख्या और अंश स्थान पर लिखी संख्या को एक साथ रख दिया जाता है। इस समझ से भी गलत जवाब ऑप्शन तीसरा यानी तेईस बटे सात इंच प्राप्त होता है। मिथ्या धारणा तीन, समीर ने कागज से बने तीन वृत्त लिए और हर एक के आठ भाग किए। अगर समीर इनमें से ग्यारह भाग लेता है तो उसके द्वारा लिए गए भागों के लिए भिन्न क्या होगी? चूँकि समीर कागज से बने हर एक वृत्त के आठ भाग बनाता है, इसलिए कई बार यह समझ बन जाती है कि कुल भागों की संख्या 24 है। चूँकि कुल भागों की संख्या हर के स्थान पर लिखी जाती है, इसलिए भिन्न का हर 24 होगा, यह समझ बन जाती है। इसी प्रकार लिए गए भाग है ग्यारह, जो अंश के स्थान पर व्यक्त किए जाते हैं। इस तरह से दिए कथन के लिए भिन्न ग्यारह बटे चौबीस व्यक्त की जाती है। यह गलत समझ है। यहाँ गलती हुई है हर के सही अर्थ को समझने की। पूर्ण के जितने बराबर भाग किए जाते हैं वह संख्या हर होती है। जैसे यहाँ एक वृत्त के आठ बराबर भाग बनाए हैं, इसलिए आठ यह संख्या हर होगी। समीर ने कागज के हर एक वृत्त को आठ बराबर भागों में विभाजित किया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ एक पूर्ण बनता है आठ भागों से। कागज के वृत्त को विभाजित कर इनमें से समीर ने ग्यारह भाग लिए। इनमें से आठ भाग व्यवस्थित कर हम एक पूर्ण बना सकते हैं। अब बचे तीन भाग। क्या आप बता सकते हैं ये पूर्ण का कौन सा भाग है? ये पूर्ण का तीन बटे आठ भाग है। इस तरह से एक पूर्ण और पूर्ण का तीन बटे आठ भाग लिखकर भिन्न एक सही तीन बटे आठ व्यक्त करते हैं, यानी कि ऑप्शन दूसरा एक सही जवाब है। यह एक मिश्रित भिन्न है। आइए इसे विषम भिन्न में व्यक्त करें। किसी भी मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में व्यक्त करना होगा तो पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोड़ते हैं। जैसे यहाँ एक को आठ से गुणा कर इसमें तीन जोड़ेंगे, इससे परिणाम ग्यारह प्राप्त होगा और फिर परिणाम के नीचे हर आठ रखे तो विषम भिन्न ग्यारह बटे आठ प्राप्त होती है। इस तरह से अब आप समझ ही गए होंगे कि भिन्न के रूप में व्यक्त करने के लिए हर के स्थान पर किसी एक पूर्ण के सभी बराबर भागों की संख्या लिखी जाती है और अंश के स्थान पर लिए गए भागों की संख्या, यानी कि ऑप्शन तीसरा भी सही है। चूँकि ऑप्शन दूसरा और ऑप्शन तीसरा दोनों सही है, इसलिए हम जवाब देंगे ऑप्शन चार। इस प्रकार आज हमने देखी भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित मिथ्या धारणाएं।